यू विल्कम वो यू कहते हैं कि बूंद बूंद से ताला भरता है एकुटी फंड में S.I.P करते हैं तो उसकी कंपाउंडिंग पावर बहुत ज़्यादा होती है यदि आप लांग टर्ण के लिए मात्र एक हजार ही इंवेस्टुमेंट करते हैं S.I.P के मात्यम से प्रतिमा तो लांग टर्ण में उसका बेनिफिट बहुत ही अधिक होता है वो किस तरह से होता है आईए हम एक उदारन के तवर पर समझते हैं और अपने एक स्क्रीन पर मोबाईल के इसक्रीन पर ही चलते हैं और रिकार्डिक आन करके आपको हम बताते हैं कि उसका बेनिफिट है लांग टर्म में वो किस तरह से बहुत ही जागा होता है तो आइए चलते हैं एपने मोबाईल की स्क्रीन पर आगे हैं वो कहते हैं बूंद बूंद से तालाब भरता है इसका सबसे अच्छा उधारण है इक्विटी फंड में S.I.P. के माध्यम से निमेश करना और सतन 15 प्रतिशत का compound return मिल जाता है यदि निमेश को आगे भी बनाए रखा जाए तो ये 20 प्रतिशत को भी लांग चाता है आए एक calculation देखते हैं इस उधारण में S.I.P. को 1,000 लिया गया है value 1,000 है और 15 प्रतिशत investment तब हम आगे देखते हैं कि after 5 years में हम 60,000 इन्वेश्ट करेंगे और हमें जो benefit मिलता है वो 88,575 रुपे का मिलता है और यही एक हजार प्रतिमा S.I.P. हम जारी रखते हैं 15% के हिसाब से 10 years के लिए तो हम invest करेंगे 1,020,000 रुपे और हमें मिलेगा 10 years बाद 2,75,271 रुपे यही S.I.P. एक हजार 15% return हम 15 साल के लिए invest करते हैं तो invest एमांट होगा 1,80,000 और इसका जो पूरा एमांट मिलेगा हमें 15 साल बाद वो 6,668,507 रुपे यही S.I.P. एक हजार हम 20 साल के लिए invest करते हैं तो हमें 2,40,000 रुपे इन्वेस्ट करने होंगे और हमको उसका benefit मिलेगा 14,97,249 यही हम जारी रखते हैं एक हजार S.I.P. 25 साल तक के लिए तो हमें सीधे 3,00,000 रुपे इन्वेस्ट करने होंगे और 32,43,530 रुपे हमें benefit मिलेगा और यही S.I.P. हम एक हजार आप्टर 30 यर थर्टी यर तक हम जारी रखते हैं तो हम इन्वेस्ट करेंगे 3,00,000 रुपे और हमें उसका बहुत बड़ा benefit मिलने वाला है 69,23,280 रुपे माई डियर फ्रेंड यही S.I.P. एक हजार हम जारी रखते हैं आप्टर 35 यर तो हम 35 यर में कितना जम इन्वेस्ट करेंगे 4,20,000 रुपे इन्वेस्ट करते हैं और हमें कितना मिलता है बहुत बड़ा compounding का जो long term का है यह 1,46,47,180 रुपे माई डियर फ्रेंड S.I.P. के जो compounding power है वो बहुत ही जादा है यह मात्र एक हजार रुपे की compounding power है यही S.I.P. हम अगर 2,000 करते हैं तो यही इसका power डबल हो जाएगा तो आप सोच सकते हैं कि इसका compounding power कितना होता है तो जो सोच रहे हैं लोग वो सोचे ना और S.I.P. में ही इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दें जिस तरह से आपका जो आपके salary हो उसमें से 500 ही स्टार्ट करें एक हजार स्टार्ट करें जो आपका minimum जो बस सके आपके मंथली खर्चे से घर के खर्चे से वो आप इधर उधर ना करके खर्चे आप S.I.P. में इन्वेस्ट करना सुरू करें आपको एसास भी नहीं होगा धिरे-धिरे वो एक बहुत बड़ा amount में convert हो जाएगा तो thank you very much यह उधरन के सुरूप आपको समझाना था कि S.I.P. में इन्वेस्ट करें और जो mutual fund की power है और यह equity fund की power है यह बहुत जादा power है और long term के लिए इन्वेस्ट करें long term में ही compounding की power आपको देखने को मिलेगी तो thank you very much have a good day